अग्टर राम कपूर इन दिनों अपने लुप को लेकर काफी सुर्खियों में हैं राम कपूर ने पिशले कुछ महिनों में अपना बजन काफी कम कर लिया है और अब वो पहले से काफी फिट और पतले दिखने लगे हैं टीवी के सबसे महेंगे एक्टरस में से एक राम कपूर की पतनी गौतमी ने हाली में उनकी निजी जिन्दगी पर काफी खुलासे किये हैं जिसको सुनकर आप भी चौंक जाएंगे तो आखिर ऐसा क्या बताया गौतमी कपूर ने आईए आपको बताते हैं दरसल जब हाली में गौतमी से सवाल पूछा गया कि राम कपूर की फीमेल फैन फॉलोइंग को देखकर वो कैसा महसूस करती हैं तो इस सवाल के जवाब में उन्होंने टाइमस ओफ इंडिया से कहा कि मुझे देखकर काफी अच्छा लगता है कि राम की इतनी फीमेल फैन फॉलोइंग है और मैं इन सब को लेकर काफी कूल रहती हूँ मुझे उनकी पत्नी होने पर गर्व है मैं अच्छे से जानती हूँ यहां तक पहुशने के लिए राम ने कितनी मेहनत की है आपको बढ़ा दे राम कपूर और साक्षी तरवर की जोड़ी को सीरिल्स बड़े अच्छे लगता है में काफी पसंद किया गया था इस सीरिल के बाद भी दोनों की जोड़ी पर काफी बार एक साथ देखी साक्षी और रामकुपूर की जोड़ी पर गौतमी ने कहा कि सीर बड़े अच्छे लगते हैं कि दौरान फैंस सोचते थे कि साक्षी ही उनके रियल वाइफ है जब हम परिवार के साथ विदेश गूरने जाते थे तो लोग अजीब नजरों से मुझे गूरते थे और सोचते थे कि साक्षी की जगा ये औरत कौन है शोशल मीडिया कर शुक्रिया की अब लोगों को पता है कि मैं उनकी पतनी हूँ तो सुना आपने फैंस साक्षी को ही राम के रियल वाइफ मानते थे वेल इसने फैंस का भी क्या कसूर परदे पर राम और साक्षी की जोड़ी लगती ही इतनी कमाल थी विल आपको बता दे राम कपूर और गौत्मी के मुलाकाद एक तक प्रपूर के शोग घर एक मंदिर के सेक्ट पर हुई थे इस शोग में गौत्मी राम की भावी बनी थी लेकिन शोग के दोरान ही दोनों एक दूसरे को दिल दे बैठे और इसके बाद गौत्मी और राम ने साल 2003 में शादी कर ली दोनों की शादी को करीब 17 साल हो चुके हैं करियर के पीक पर रहते हुए गौत्मी ने इंडरस्ट्री से किनारा कर लिया और शादी के बाद घर परिवार में व्यस्त हो गई है इसे बीच राम कपूर का इसीरिस में नजर आएं जिसमें कसम से और बड़े अच्छे लगते हैं को लोगों ने काफी पसंद किया वे लगर आप भी राम कपूरा साक्षी के फैन है तो जरूर बताईए कि परदे पर आपको इन दोनों ही किमिस्ट्री कितनी पसंद है लिखे अपनी उपीनियन नीचे कमेंट बॉक्स में